Hello guys, I am Niraj Singh from channel N Singh Classes. Student, today we will discuss about transportation in plants and animals, chapter 8 for class 7. Students, इस चैप्टर में हम जानेंगे कि कैसे चीज़ों का, कैसे थिंग्स एक जगह से दूसरे जगह पे जाता है, दोनों केसेस में, प्लांट के केस में और एनिमल के केसेस में। स्टूडेंट्स, कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसको फूड चाहिए, वाटर चाहिए और ऑक्सीजन चाहिए, तीनों चीज़ चाहिए। किसके लिए? सर्वाइव करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए। स्टूडेंट्स, तो ये इन चीज़ों का, चाहे वो फूड है, वाटर है, ऑक्सीजन है, उसका ट्रांसपोर्टेशन ये एक जगह से दूसरे जगह पे बॉडी के अंदर जाता है। और जैसा हम जानते हैं कि ऑर्गेनिज्म का बॉडी है वो मशीन की तरह काम करता है, तो जहाँ मशीन चलेगा वहाँ वेस्टेज निकलेंगे। तो प्लांट के केस में और एनिमल के केस में भी वेस्टेज निकलते हैं और वो वेस्टेज बॉडी से बाहर भी निकलते हैं। वेस्टेज बनते हैं, क्रिएट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं बॉडी के अंदर और वहाँ से फिर वो बॉडी से बाहर निकलता है। और ये सब वेस्टेज जो होते हैं ना, वो ट्रांसपोर्ट होते हैं, एक जगह पे कलेक्ट होते हैं, एक एरिया में कलेक्ट होते हैं और वहाँ से बॉडी से बाहर निकल जाते हैं। The students, the process of movement of substance, ये प्रक्रिया जिसमें सबस्टांस का मूवमेंट होता है, एक जगह से दूसरे लोकेशन पे जाता है, इसी चीज़ को कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन। यहाँ से आपको ट्रांसपोर्टेशन का डिफिनीशन मिला, the process of movement of substances from one location to another is an organism is known as transportation. तो इसको आप अंडरलाइन कर लीजिए, इसको याद कर लीजिए स्टूडेंट्स। देखिए, हम जानते हैं कि on the basis of presence of number of cell, यानी सेल के उपस्थिति के हिसाब से कि ऑर्गेनिज्म के बॉडी में कितना सेल है, इस हिसाब से हम ऑर्गेनिज्म को दो कैटेगरी में बांटते हैं। एक को कहते हैं स्टूडेंट्स यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, दूसरे को कहते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो एक सेल के बने होते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ट्रांसपोर्टेशन का काम आसानी से हो जाता है स्टूडेंट्स, और वो एक प्रोसेस से होता है, जैसे डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस। देखिए डिफ्यूजन क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ थोड़ा हम डिफाइन कर देते हैं आपको कि diffusion is a process in which substance move spontaneously from the higher concentration region to lower concentration region, यानी उच्च सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर चीज़ों का स्वतः चले जाना क्या कहलाता है, डिफ्यूजन कहलाता है। और जब यही डिफ्यूजन एक मेम्ब्रेन के माध्यम से होता है तो उसी को कहते हैं osmosis. It means osmosis is a part of diffusion, diffusion. तो यूनिसेलुलर के केस में, यूनिसेलुलर के केस में क्या होता है स्टूडेंट कि डिफ्यूजन का काम यानी Transportation का काम आसानी से हो जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद है मल्टीसेलुलर के केस में। मल्टीसेलुलर किसको कहते हैं? ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनका बॉडी एक से ज़्यादा सेल का बना होता है तो उसको कहते हैं मल्टीसेलुलर। तो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म का में अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग तरह का काम चलते रहता है, तो Transportation का काम अलग-अलग तरीके से अलग-अलग पार्ट में होता है। लेकिन सारा के चीज़ जो सबस्टांस होते हैं तो जहाँ जहाँ बॉडी में अलग-अलग पार्ट में Transportation का काम चलते रहता है और वहाँ से जो क्रिया होता है, वहाँ से वर्क करता है, फंक्शन होता है, वहाँ से क्या करता है सेल, वहाँ से बॉडी का सेल जो है एब्जॉर्ब कर लेता है जो उसकी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, और वो अनवांटेड मटेरियल को बॉडी से बाहर रिलीज कर देता है, एलिमिनेट कर देता है। ठीक है स्टूडेंट, ये मल्टी सेलुलर के केस में होता है, जहाँ डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस सफिशिएंट नहीं होता है Transportation का काम कर पाने में, क्योंकि उनका बॉडी के साइज ज़्यादा होता है, बड़ा होता है, तो ज़्यादा चीज़ें होंगी, ज़्यादा बॉडी बड़ा होगा तो वहाँ ज़्यादा चीज़ों की आवश्यकता होगा, तो वहाँ फिर Transportation का काम डिफ्यूजन ऑस्मोसिस से नहीं चलता है स्टूडेंट्स। अब देखिए Transportation का काम प्लांट के केस में Transportation का काम कैसे होता है, तो यहाँ पढ़ना है कि ट्रांसपीरेशन इन प्लांट। देखिए ट्रांसपीरेशन क्या होता है स्टूडेंट्स, एक्सेस वाटर प्लांट से इवोपरेट होना ही क्या कहलाता है, ट्रांसपीरेशन कहलाता है। देखिए प्लांट है, रूट के माध्यम से वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो एक्स्ट्रा वाटर वो एब्जॉर्ब कर लेता है। जो एक्स्ट्रा वाटर एब्जॉर्ब होता है स्टूडेंट्स, तो उस एक्स्ट्रा वाटर को प्लांट इवोपरेशन के माध्यम से अपने बॉडी से बाहर निकाल देता है। इसी चीज़ को क्या कहते हैं, ट्रांसपीरेशन कहते हैं। Students, transpiration is the evaporation of water molecules. क्या है ट्रांसपीरेशन? क्या वाटर मॉलिक्यूल्स का इवोपरेशन है student. In the form of, किस फॉर्म में होता है, तो वेपर के फॉर्म में होता है। कहाँ से होता है, तो प्लांट सरफेस से होता है। स्पेशली कहाँ से होता है, तो स्टोमाटा से होता है। स्टूडेंट ये स्टोमाटा टर्म है। स्टोमाटा मीन्स क्या होता है, a tiny holes present under the surface of leaf is known as stomata. ये पत्ती के अंदर वाला सरफेस, निचले सरफेस में छोटा छोटा होल होता है, वो छोटे होल को क्या कहते हैं, स्टोमाटा कहते हैं। और इसी स्टोमाटा के माध्यम से इस इवोपरेशन होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रांसपीरेशन कहते हैं स्टूडेंट्स।
और you may wonder why the plant loses water that it absorb from the soil. अब ये सोचना, सोचने की बात है कि प्लांट जब वाटर को एब्जॉर्ब कर लिया तो उसको इवोपरेट करना क्यों जरूरी है? तो students, the plants, the plant absorb water and mineral nutrient from the soil. आप पढ़े हैं कि जो प्लांट होता है वो वाटर और मिनरल कहाँ से एब्जॉर्ब करता है? सॉइल से एब्जॉर्ब करता है। While most of the mineral are utilize, ज़्यादातर मिनरल जो होता है उसको प्लांट यूटिलाइज कर देता है, उसको काम में ले लेता है। The water is not fully used, लेकिन वाटर को पूरी तरह यूज नहीं कर पाता है। और यही अनयूज्ड वाटर जो होता है वो इवोपरेशन के माध्यम से, ट्रांसपीरेशन के माध्यम से बॉडी से, प्लांट बॉडी से बाहर निकल जाता है। इसी चीज़ को क्या कहते हैं? ट्रांसपीरेशन कहते हैं। अब सिंपल भाषा में अगर इसको डिफाइन करना है तो सीधा आप डिफाइन कर दीजिए कि extra water evaporated by the plant through stomata is known as transpiration. Students आगे देखते हैं, जैसे देखिए एक चीज़ देख लीजिए, ये फिगर को हम समझते हैं एक बार। देखिए क्या होता है, ये देखिए आपको दिख रहा है क्या है कि ये प्लांट है, ठीक है स्टूडेंट, ये देखिए प्लांट है, ये लिप्स दिखाई दे रहा है, ये सारे लिप्स हैं। ये क्या है देखिए, ये स्टेम है, इसका स्टेम दिखाई दे रहा है, ये सब क्या है, रूट्स हैं। आ देखिए रूट्स के अंदर छोटे छोटा हेयर लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ये सब हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो आपको दिख रहा है ये क्या, इसको रूट हेयर कहते हैं। और यहीं से क्या होता है, ये पानी एब्जॉर्ब करता है स्टूडेंट्स। ये देखिए ये सब रूट हेयर देखिए, देखिए वाटर पीला पीला आपको दिखाया हुआ बूंद बूंद वाटर मॉलिक्यूल्स है, और यहाँ से क्या कहते हैं एब्जॉर्ब करके ये बॉडी के ऊपर, यानी बॉडी के ऊपर कहने का मतलब कि स्टेम के माध्यम से जहाँ खाना बनता है, आप जानते हैं कि जहाँ लिप्स हैं वहाँ खाना बनना है, वहाँ तक पहुँच जाता है। और इसके बारे में ये सक्शन प्रेशर है या कैपिलरिटी है या water absorb by the root hair, ये यहाँ तक तो आपको ठीक है कि इस रूट हेयर के माध्यम से क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर को, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ तक तो आप समझ ही रहे हैं बात को कि ये रूट हेयर है, यहाँ से वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है, ये वाटर मॉलिक्यूल से पीला पीला दिखा रहा है। आ, आ, सेकेंड प्रेशर है, चूँकि अब देखिए इधर कंसंट्रेशन, हमने आपको बताया कि डिफ्यूजन क्या है, डिफ्यूजन जो है वो स्पॉन्टेनियस मूवमेंट है from the higher concentration to lower concentration. देखिए अगर सॉइल के अंदर क्या है, वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, लिप्स में कम है, तो इधर से इधर ये जाना स्टार्ट कर देता है। देखिए स्टूडेंट इस तरह से जाना, देखिए ये डिफ्यूजन होता है। Higher concentration water molecule, sorry soil molecules में वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, लिप्स में कम है, तो इधर से इधर जाना शुरू हो जाता है। इसी चीज़ को तो डिफ्यूजन कहते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये डिफ्यूजन होता है। और जब मेम्ब्रेन के थ्रू हो गया, यही चीज़ जब मेम्ब्रेन के थ्रू हो जाता है तो हम उसको क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। तो इस तरीके से वो ऊपर की तरफ ही जाता है। बाकी इसका डिटेल अपर क्लासेस में पढ़ने हैं स्टूडेंट्स, यहाँ बस इतना ही अब समझ लीजिए।
स्टूडेंट देखिए, transpiration is beneficial to the plant. जो ट्रांसपोर्टेशन है वो प्लांट के लिए क्या है, लाभदायक है, वो प्लांट के लिए लाभ पहुंचा, पहुंचाता है। It the creates the suction pull which help water to transport the great height of the tall tree. Tall tree में क्या होता है, ये सक्शन प्रेशर बनता है, ठीक है स्टूडेंट। जैसे सक्शन प्रेशर पाइप के थ्रू जाइलम के थ्रू चूँकि ऊपर चढ़ता है, अपर क्लास में पढ़िएगा, जाइलम के थ्रू चढ़ता है तो ये प्रेशर क्रिएट करता है और लंबे लंबे ट्री में आसानी से पहुँच जाता है स्टूडेंट्स। देखिए, it also help to the lower plants. जो ये ट्रांसपीरेशन है लोअर प्लांट्स में भी मदद करता है, ठीक है, बॉडी में। क्यों? टेम्परेचर को मेंटेन कर ले, समर के दिन में, गर्मी के दिनों में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। It may be called a necessary evil, ठीक है स्टूडेंट, क्योंकि वो टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, गर्मी के दिन में टेम्परेचर को रेगुलेट करेगा। आप ये से अनुमान लगा लीजिए कि एक जो सिंगल मेज प्लांट होता है, मेज प्लांट मतलब मक्का का जो प्लांट है, वो loses about 245 litres water through the transpiration one growing region. एक बार जब वो ग्रो कर जाता है पूरा जर्मिनेशन से लेके वो पूरा जब उसका सीजन ख़त्म हो जाता है, यानी एक सीजन में वो दो सौ पैंतालीस, two hundred forty five litre water को क्या करता है, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, ट्रांसपीरेशन कर देता है, यानी इवोपरेट पर कर देता है एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर के माध्यम से वाटर को। अब देखिए स्टूडेंट, Transportation इन एनिमल्स, तो स्टार्ट करते हैं किस तरीके से ट्रांसपोर्टेशन होता है एनिमल के केस में। स्टूडेंट्स, जैसे एनिमल दो तरह के होते हैं, एक हायर एक लोअर एनिमल्स। तो हम लोग स्टडी करेंगे हायर एनिमल के केस में, जिसमें ह्यूमन बीइंग भी शामिल है। इसमें ट्रांसपोर्टेशन का काम सर्कुलेटरी सिस्टम के द्वारा होता है और इसी सिस्टम के द्वारा ट्रांसपोर्टेशन वेरियस सबस्टांस का, डिफरेंट सबस्टांस का बॉडी के एक जगह से दूसरे जगह से में होता है। तो इसमें शामिल करते हैं, इस ट्रांसपोर्टेशन में हम शामिल करते हैं किन किन चीज़ों का ट्रांसपोर्टेशन होता है, किस सबस्टांस का ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो पहला है डाइजेस्टिव फूड का सब Transportation होता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है, रेस्पिरेशन के बाद after respiration formation of carbon dioxide का ट्रांसपोर्टेशन होता है, और उसके बाद बॉडी में वेरियस तरह का एक्टिविटी चलते रहता है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी होते रहता है, तो उससे वेस्टेज निकलते हैं, उस वेस्टेज को एक्सक्रीटरी वेस्ट कहते हैं, उसको हम आ, इसमें शामिल करते हैं स्टूडेंट्स। देखिए सर्कुलेटरी सिस्टम में हायर ऑर्गेनिज्म में सर्कुलेटरी सिस्टम तीन चीज़ से मिलकर बना होता है, एक हार्ट है, दूसरा है ब्लड वेसल्स और तीसरा है ब्लड। हार्ट का अलग काम, ब्लड वेसल्स का अलग काम और ब्लड का अलग काम होता है स्टूडेंट्स। जैसे इस फिगर में आप देख रहे हैं स्टूडेंट्स, ये फिगर आपके सामने है। इस फिगर में क्या देख रहे हैं आप, इस फिगर में सिर्फ नाम भाई याद रखिए, चूँकि इतना डिटेल आपको पढ़ना नहीं है, अपर क्लासेस पढ़ना है। जैसे ये यहाँ आपको दिखाई दे रहा है स्टूडेंट्स, इसको एरोटा कहते हैं। उसके नीचे ये जो ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है ये पल्मोनरी पल्मोनरी आर्टरी कहते हैं इसको, डिसेंडिंग एरोटा कहते हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ और लाइन दिखाई दे रहा है, ये लाइन ये क्या है, फेमोरल आर्टरी है, ये देखिए फेमोरल वेन है, ठीक है, इंटीरियर वेना कावा है और ये पल्मोनरी वेन है। ये सब आगे चीज़ थोड़ा थोड़ा इसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। सुपीरियर वेना कावा है, तो ये फिगर को तब तक आप देख लीजिए, इसके में जो नेम्स दिए हुए हैं उसको आप याद कर ले। बाकी इसका डिटेल अपर क्लासेस में पढ़ने, टेन क्लास में पढ़ना है स्टूडेंट्स। देखिए अब जब हम लोग जान गए कि सर्कुलेटरी सिस्टम तीन तरीके से उसको हम डिवाइड किए हैं, एक को हार्ट हार्ट के हैं, दूसरे को क्या कहें ब्लड वेसल, तीसरा ब्लड है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे हार्ट के बारे में स्टूडेंट। देखिए हार्ट क्या है, एक होलो मसल्स है, बोनलेस है, इसमें हार्ट में बोन नहीं होता है और ये आपके चेस्ट में मिडिल से हल्का लेफ्ट में लोकेटेड होता है। आप, आप, आप अटैच करके भी देख सकते हैं ऊपर से। और इसका काम जो होता है ब्लड को पंप करना है बॉडी के डिफरेंट पार्ट में। तो अभी तक हम लोग जान लिए कि हार्ट जो है वो बोनलेस है और होलो मसल्स है, और कि यहाँ लोकेशन क्या है इसका, तो चेस्ट के मिडिल के लेफ्ट में है, और इसका फंक्शन क्या है कि ब्लड को पंप करता है बॉडी के सब भागों में। देखिए स्टूडेंट, इसमें ना मसल मस्कुलर वाल पाया जाता है जिसको कहते हैं सेप्टम, और ये सेप्टम जो होता है हार्ट को तो दो पार्ट में बांट देता है, लेंथ वाइज दो पार्ट में बांट जाता है। एक को कहते हैं उसका बायां साइड और दूसरा है दाहिना side, left side and right side. उसमें लेफ्ट साइड और राइट साइड में जब इसको बांट देते हैं तो उसमें वाल्व लगा रहता है, और वाल्व इसको फिर दो भागों में, दो भाग में बांट देते हैं जिसको चैम्बर कहते हैं। वो दो चैम्बर में बांट देते हैं, एक अपर आरटीएम एक लोअर वेंट्रिकल। जनरली जो होता है आरटीएम वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ढोता है, और वेंट्रिकल जो होता है जनरली हर सब केस में नहीं है, कुछ कुछ इसका एक्सेप्शन, एक जगह एक्सेप्शन है तो, लेकिन आप इस बात को जान लीजिए कि जनरली जो है आरटीएम जो होता है वो क्या करता है, आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है, और ये वेंट्रिकल जो है, वेंट्रिकल जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है। इसके बारे में हम लोग आगे जिक्र करेंगे स्टूडेंट्स। देखिए जब हार्ट जो होता है उसके मसल जो होते हैं कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, सिकुड़ते हैं, तो ब्लड जो होता है आर्टिया से होकर जो बॉडी के सब पार्ट में पहुंचता है, यानी आर्टिया से उसके में चला जाएगा, वेंट्रिकल्स में चला जाएगा। ऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको कहते हैं स्टूडेंट? ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो ऑक्सीजन युक्त ब्लड होता है जिसमें ऑक्सीजन का मात्रा ज़्यादा होता है तो उसको कहते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ऑक्सीजनेटेड ब्लड जब लंग्स से आता है तो सबसे पहले कहाँ जाता है, लेफ्ट आर्टरी में जाता है, उसके बाद बॉडी के हर पार्ट में जाता है। और बॉडी के हर पार्ट से जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी होता है, तो उस ब्लड में आपको ये कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाता है। जब कार्बन डाइऑक्साइड उसके साथ मिल जाता है तब उसको कहते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा ज़्यादा, उसका अमाउंट ज़्यादा होता है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब ऑक्सीजन जो, जो ब्लड होता है जिसमें रिच ऑफ ऑक्सीजन होता है उसको ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं। तो जब आरटीएम से पूरे बॉडी में जाता है और बॉडी बॉडी में जाके उधर से कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करके ले आता है, रिटर्न करता है, बॉडी को देता है, तब वो राइट एट्रियम से होते हुए फिर लंग्स में जाता है जहाँ उसका ऑक्सीजनेशन होता है। स्टूडेंट्स देखिए, आप आपके बॉडी में इतना ज़्यादा मात्रा में, इसको याद रखिएगा, आपके बॉडी में इतना ज़्यादा मात्रा में, आ, इतना ज़्यादा संख्या में आपके ब्लड वेसल्स हैं कि सबको अगर स्ट्रेट लाइन बना दिया, सबको एक दूसरे से जोड़ दिया जाए तो लगभग आपको एक लाख किलोमीटर लंबा पूरा वो कवर कर लेगा, एक लाख किलोमीटर लंबा हो जाएगा। जब आप तीनों ब्लड वेसल्स को, आर्टरी जिसके बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे ब्लड वेसल्स के बारे में, आर्टरी, कैपिलरी और वेन को जोड़ दीजिएगा तब। स्टूडेंट्स, अब हार्ट के बाद दूसरा नंबर है blood vessels. Student, blood vessels किसको कहते हैं? जिसमें ब्लड फ्लो करता है उसको ब्लड वेसल्स कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट, जिसमें ब्लड फ्लो करता है उसको ब्लड वेसल्स कहते हैं। अब blood vessels intricate network of the tube and transport blood to the entire body. ये क्या है? एक ट्यूब लाइक नेटवर्क है, नेटवर्क है, ट्यूब का जाल है और वो पूरे बॉडी में बिखरा रहता है। अब blood move to all part of the body through the blood vessel. आपके हर एक बॉडी के हर एक पार्ट में ब्लड है, इसलिए क्योंकि उसको कैरिंग का काम करता है, आपको फूड को वही कैरी करके ले जाता है, इसलिए बॉडी के हर एक पार्ट को आपको फूड चाहिए, हर एक पार्ट में सेल है तो उसको फूड चाहिए, तो फूड चाहिए तो ब्लड ही उसको पहुंचाता है, इसलिए पूरे बॉडी में आपका ब्लड है और ये ट्यूब पूरे बॉडी में फैला रहता है, ये नेटवर्क है। अब blood vessels three type, blood vessels को हम तीन कैटेगरी में बांटते हैं, यानी ब्लड वेसल्स तीन तरीके का होता है, एक होता है आर्टरीज, वेंस और कैपिलरी। एक का, का सबका हम लोग पढ़ेंगे कि क्या इसका काम। आर्टरी जो होता है ऑक्सीजन रिच ब्लड को कैरी करता है, जो हार्ट लंग्स से हार्ट तक ले जाता है और फिर हार्ट से पूरे बॉडी में जाता है, यानी artery carry the blood away from the heart, heart से दूर ले जाता है ब्लड को। ठीक है स्टूडेंट, और उसमें बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर होता है, क्योंकि अगर प्रेशर नहीं रहेगा तो तेज़ी से हर पार्ट में नहीं पहुंचेगा और बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, इसी कारण इसका जो आर्टरी का जो वाल होता है वो थिक होता है और इलास्टिक होता है, क्योंकि वो जो ब्लड आता है बहुत स्पीड से आता है और जर्क मारते हुए आता है। अगर ये इसका वाल थिक नहीं रहेगा तो वो वाल को फाड़ करके बाहर निकल जाएगा। इलास्टिक होता है। एक चीज़ और ध्यान दीजिए कि अंडर द मसल्स रहता है, मसल के अंदर रहता है, अगर ऊपर रहेगा तो स्किन के फाड़ के बाहर निकल जाएगा, क्योंकि इसमें हाई प्रेशर होता है। और आर्टरी से बहुत सारे ब्रांचेज निकलते हैं, छोटा छोटा ट्यूब का, तब उसको हम कहते हैं ब्रांचेज को कैपिलरी कहते हैं। और when they enter in the different organ of the body, तब ये बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन में इंटर करते हैं स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट देखिए, जो एक कैपिलरी होता है जो आर्टरी से निकलता है और ये सब कैपिलरी आपस में मिल जाता है। जब ये कैपिलरी आपस में मिलता है तो आपस में मिल करके वेन का रचना करता है। वेन क्या है? कैपिलरी सॉरी आर्टरी द्वारा बहुत पतले पतले ब्रांचेज निकलते हैं और सब ब्रांचेज मिल करके एक स्ट्रक्चर बनाता है। उस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? वेन कहते हैं। और the blood enters an organ through the artery get the distributed collect various substance from the organ and the moves into the vein. अब देखिए आर्टरी से क्या होता है, when artery से क्या देखिए ये कैपिलरी निकला, देखिए आर्टरी है, ये क्या है, आर्टरी है। और इसके एक चीज़ और जान लीजिए कि इसका प्रेशर को कम करने के लिए ही इतना ब्रांचेज होता है, और जब इतना ब्रांचेज में निकलता है तब इसका प्रेशर कम हो जाता है, और प्रेशर कम होकर सब मिलके क्या बना दिया, देखिए आर्टरी बना दिया, ये सॉरी वेन बना दिया। और यहाँ वेन से क्या हो, जितना कैरी करके लाया उसको यहाँ दे दिया, और यहाँ से फिर क्या करता है, वेन क्या करता है, हार्ट को देता है, हार्ट फिर लंग्स को पहुँचा देता है, और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी से बाहर निकल जाता है। Students students vein carries the different sorry veins carry the oxygen deficient. देखिए ऑक्सीजन नहीं है, वेन्स में ऑक्सीजन नहीं होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिच होता है, ब्लड होता है। अब blood back to the heart, heart से देखिए हमने क्या बताया आपको कि vein carry blood away from the heart, heart से दूर ले जाता है। और जब बॉडी में एक्टिविटी हो जाता है, मेटाबॉलिक मेटाबॉलिक एक्टिविटी हो जाता है, तो ऑक्सीजन किसमें बदल जाता है, ऑक्सीजन काम खत्म हो जाता है और फॉर्मेशन क्या हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन हो जाता है। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड होता है वो कहाँ चला जाता है, वेन के माध्यम से हार्ट में चला जाता है, और हार्ट फिर उसको भी कहाँ भेज देता है, फिर लंग्स में भेज देता है, और लंग्स के माध्यम से कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में चला जाता है। वही लिख लिया carbon dioxide rich blood back to the heart, carbon dioxide blood जो हार्ट में जाता है। अब vein have the thinner wall, vein का जो वाल होता है वो थिनर होता है, क्योंकि इसमें जो प्रेशर हो जाता है ब्लड का वो कम हो जाता है। देखिए हमने आपको बताया था कि देखिए यहाँ से यहाँ से हाई प्रेशर है, ये इस चीज़ को बढ़िया समझ लीजिए, यहाँ इसमें हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर होने के कारण ये क्या करता है, इसमें ब्रांचेज बनते हैं, और ब्रांच होने के कारण ये ब्लड का प्रेशर कम हो जाता है, और ये सब ब्लड का प्रेशर कम करने के लिए कैपिलरी बना है, और फिर कैपिलरी मिल करके क्या बना देता है, ये वेन बनाता है तो यहाँ जब ब्लड पहुँचता है तो वो स्लो हो जाता है, धीमा हो जाता है, ठीक है स्टूडेंट। और तब इसका वाल जो होता है ये वाल थिन होता है और ये, ये जो होता है ना ऑक्सीजनेटेड ब्लड को धोता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को धोता है और डीऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये ढोता है स्टूडेंट्स। तो यही जिक्र, जिक्र आपका किताब कर रहा है यहाँ कि यहाँ जो प्रेशर होता है वेन में जो प्रेशर होता है वो क्या हो जाता है, लोअर प्रेशर हो जाता है, ठीक है। अब when have the valve, when के पास वाल्व होता है ताकि ब्लड को क्या करे, यूनिडायरेक्शनल में भेजे, एक ही डायरेक्शन में भेजे, बैक होने से रोक दे ब्लड। अब मान लिया कि अब ब्लड को बैक होने से नहीं रोकेगा तो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होगा एक ही में सेप्टम भी उसको मदद करता है, अगर नहीं रोकेगा तो एक ही में मिल जाएगा ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। तो ब्लड को वन डायरेक्शन में मूव करे इसके लिए जैसे देखिए ऐसे, ऐसे आप समझ लीजिए, इसको देखिए ब्लड है, हार्ट है, इसको चार चैम्बर में से बांट दिया, देखिए सेप्टम इसको दो चैम्बर बांट दिया, ठीक है ना। यहाँ, यहाँ यही बल्ब होता है, देखिए ये बल्ब होता है, अगर इधर से इधर आया ब्लड प्रेशर से आया, देखिए प्रेशर से आया तो बल्ब क्या हो गया, ऐसे डाउन हो गया, ब्लड इसमें आ गया, जैसे ही प्रेशर कम हो गया ये, ये हो गया आपका बंद हो गया, तो बंद हो गया तो अब ये इसमें नहीं है जाएगा, अब इसमें दूसरा ब्लड आएगा, फिर ये इसके माध्यम से अंदर से नीचे, नीचे की तरफ आएगा, तो ये यूनिडायरेक्शनल कर देता है, ये लिख देता है कि बैकवर्ड फ्लो से रोकता है, ये बैकवर्ड फ्लो से इधर से इधर ब्लड ना जाए, नीचे से ऊपर ब्लड ना जाए, इसके लिए रोकता है। Hence blood flows the one direction only, एक ही डायरेक्शन में होता है, और टुवर्ड्स द हार्ट, हार्ट की तरफ से। देखिए हमने कहा क्या कि ये हार्ट को, अब देखिए जो आर्टरी है ना वो ब्लड को इस तरीके से ले जाता है, हार्ट से दूर ले जाता है ब्लड को, और वेन क्या करता है ब्लड को ना हार्ट के तरफ ले जाता है, यही लिख रहा है, ठीक है। ये क्या है टुवर्ड्स द हार्ट, चूंकि हम लोग वेन पढ़ रहे हैं, वेन क्या करता है ब्लड को टुवर्ड्स द हार्ट ले जाता है। स्टूडेंट्स अब देखिए ब्लड क्या है, ब्लड स्टूडेंट्स देखिए ब्लड जो है फ्लूइड है, फ्लूइड किसको कहते हैं, फ्लूइड मीडियम कहते हैं। फ्लूइड किसको कहते हैं स्टूडेंट, यहाँ आप ध्यान दीजिए, फ्लूइड किसको कहते हैं, जिसमें बहने के टेंडेंसी होता है, जो बहता है, जैसे एयर हो गया, आपका ब्लड हो गया, वाटर हो गया, मिल्क हो गया, ये सब क्या है, ये सब फ्लूइड है क्योंकि ये बहते हैं। तो ब्लड क्या है, ब्लड जो है वो ब्लड ये फ्लूइड मीडियम है और ये ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है डिफरेंट मटेरियल को आपके बॉडी के अंदर। और इसके दो कंपोनेंट्स बने होते हैं, एक कहते हैं cell component include the RBC, red blood cells, WBC, white blood cells and blood platelets. इसको तीन कैटेगरी में बांट दिया गया है। और दूसरा जो है वो लिक्विड कंपोनेंट्स है जिसको हम ब्लड प्लाज्मा कहते हैं स्टूडेंट। और ये इसके बारे में आपको अपर क्लासेस में बेटर है, आप चाहिएगा तो एक वीडियो हमने अपलोड किया आपके लिए ब्लड प्लाज्मा और उसके कंपोनेंट्स के बारे में, आप वहाँ जाके डिटेल ले सकते हैं। आप चैनल में देखिए, प्लेलिस्ट खोलिएगा, आपको मिल जाएगा। Let us now the little more about the different components of blood. अब डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड के बारे में पढ़ लेते हैं। आरबीसी क्या है, डब्ल्यूबीसी क्या है और ब्लड प्लेटलेट्स क्या है स्टूडेंट्स। सबसे पहले हम लोग जिक्र करेंगे आरबीसी का। आरबीसी जो होता है ना, उसमें प्रोटीन, एक तरह का प्रोटीन पाया जाता है, उस प्रोटीन को हम कहते हैं haemoglobin. Haemoglobin is nothing but haemoglobin is a type of protein. ये क्या प्रोटीन के एक टाइप है और इसके आप पहले से जान चुके हैं, हेमोग्लोबिन ट्रांसपोर्ट करता है किस चीज़ को, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। हमने आपको इस, इसी वीडियो में ऊपर में जिक्र किया था कि ऑक्सीजन लंग्स से आएगा तो सबसे पहले हेमोग्लोबिन से कांटेक्ट करेगा, उससे कंबाइंड होगा, बॉडी के डिफरेंट पार्ट तक पहुंच जाएगा। इसीलिए इसको कहते हैं रेस्पिरेटरी कैरियर। अब blood is red in colour, blood जो होता है रेड कलर का होता है। क्यों रेड कलर का होता है? Due to presence of haemoglobin. Students, उसके बाद जो होता है अगला जो नंबर है वो है डब्ल्यूबीसी, यानी वाइट ब्लड सेल्स। नाम से ही पता है, कलरलेस है, वाइट कलर का है, ठीक है ना, कलरलेस नहीं कि ये वाइट कलर है। और defence force of the body, देखिए ये क्या करता है, ये डिफेंस करता है, आपको बॉडी को इन्फेक्शन से, रोग होने से बचाता है डब्ल्यूबीसी। और white blood cells destroy harmful bacteria, आपके बॉडी में हार्मफुल बैक्टीरिया आ गया, चूँकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म एयर में उड़ते रहता है, पानी में सब सभी जगह पे मिलता है, तो ये आपके बॉडी में अगर पहुंचता है तो उससे आपको डिजीज होने से बचाता है। डेड सेल को, हार्म, जो डेड सेल हो गया उससे हार्म हो सकता है, तो इस चीज़ से बचाता है। तो ये इसका काम ही है प्रोटेक्शन। तो they protect our body against infection, infection से हमारे शरीर को बचाता है। उसके बाद है प्लेटलेट्स। स्टूडेंट्स, प्लेटलेट्स जो है हमको ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है। देखिए आपका हाथ कहीं कटता है, पैर कहीं कटता है, तो अपने आप क्या हो जाता है, ब्लीडिंग बंद हो जाता है, खून बहना बंद हो जाता है। क्यों? क्योंकि प्लेटलेट के चलते वो क्या हो जाता है, ब्लड आपका क्लोट हो जाता है। और they are they, they are there to prevent excessive loss of water. इसके कारण आपको वाटर ज़्यादा लॉस नहीं होता है, कटता है उसके बाद क्लोटिंग हो जाता है, उसके बाद फिर क्या हो जाता है, इंजर्ड होता है तो फिर रिपेयर्ड हो जाता है स्टूडेंट। उसके बाद है लिक्विड पार्ट है ब्लड का, वो है स्टूडेंट प्लाज्मा, ब्लड प्लाज्मा, ये लिक्विड पार्ट है स्टूडेंट्स। और ब्लड प्लाज्मा आपके बॉडी में ब्लड प्लाज्मा का मात्रा फिफ्टी फाइव परसेंट है, फिफ्टी फाइव परसेंट आपका ब्लड है स्टूडेंट, याद रखिएगा। और सॉलिड पार्ट जो हम लोग पढ़ के आए, W B C, R B C और प्लेटलेट्स, उसका परसेंटेज है फोर्टी फाइव परसेंट। ये ब्लड का कंपोजिशन है। लिक्विड पार्ट जो है ब्लड प्लाज्मा वो फिफ्टी फाइव परसेंट है, ठीक है। और इस फिफ्टी फाइव परसेंट में ninety percent water student, ninety percent क्या है, वाटर है। और ये फोर्टी फाइव परसेंट है, फोर्टी फाइव परसेंट में फोर्टी फोर परसेंट लगभग, फोर्टी फोर परसेंट लगभग डब्ल्यू बी सी है। ये सारा डिटेल आपको मिल जाएगा, आप चाहिएगा तो आप आ, वीडियो देख सकते हैं ब्लड और जैसे हमने पहले भी आपको जिक्र कर दिया है।
तो ये देखिए, ये स्ट्रॉ कलर लिक्विड कंपोनेंट है ब्लड में का, और नॉर्मली होल्ड करता है ब्लड सेल, इसी में ब्लड सेल सस्पेंडेड रहते हैं, सस्पेंडेड रहते हैं, इसी में डूबे रहते हैं, और it makes about 55% of the body total volume. Total volume का 40 या 55% ये आपको मिलेगा स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स ये देखिए, डू you know है, कह रहा है कि द मेम्ब्रेन और outer layer of the blood cell is flexible. Blood cell जो होता है उसका आउटर मेम्ब्रेन क्या होता है, वो फ्लेक्सिबल होता है स्टूडेंट, लचीला होता है एंड सोपी बबल होता है। It's bend itself to the many direction, ये क्या हो जाता है, अनेक डायरेक्शन में बेंड हो जाता है बिना टूटे हुए, बेंड, बेंड हो जाता है, मुड़ जाता है बिना टूटे हुए। This is important because the red blood cells must able to pass through the tiniest blood vessel. यही कारण है कि ये छोटे छोटे ब्लड वेसल्स में भी पार हो जाते हैं, क्योंकि ये बेंड कर जाते हैं बिना टूटे हुए, and deliver oxygen whenever is the needed. और ऑक्सीजन की जरूरत होता है वहाँ पहुँच जाता है, पतला पतला ब्लड वेसल्स में भी पार हो जाते हैं कैपिलरी में। तो ये है आपका इसका, आ, विशेष जानकारी आपके लिए। अब देखिए ब्लड का फंक्शन क्या है, मेन फंक्शन है ब्लड का कि ये डाइजेस्टिव फूड के सभी बॉडी में पहुंचाता है। डाइजेशन हो जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन से, अब वो यहाँ उठाता है ब्लड और आपके सभी पार्ट में ही आपको पहुंचा देगा। Circulation of blood resulting the distribution of body also help in maintain the body temperature. Body temperature को भी मेंटेन करता है। जैसे हमने आपको बताया कि ब्लड प्लाज्मा में 90% वाटर है, तो ये उसको कैरी करता है, कैरी करके आपके बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखेगा। और फिर ब्लड सेल जो है स्पेशली डब्ल्यू बी सी आपको फाइट करता है, कोई इन्फेक्शन होने से बचाता है डब्ल्यू बी सी। आप प्लेटलेट्स जानते ही हैं कि ब्लड क्लोटिंग में आपको मदद करता है किसी के, ताकि एक्सेसिव ब्लीडिंग ना हो। आप ब्लड प्लेटलेट्स को क्या कर देता है, क्लोट कर देता है, थक्का बना देता है। Students blood transport oxygen, blood oxygen को ट्रांसपोर्ट करता है लंग्स से कहाँ तक, टिश्यू तक पहुंचाता है। देखिए ब्लड ट्रांसपोर्ट करता है, ऑक्सीजन को लंग्स से लेता है और आपको जितना टिश्यू है बॉडी का वहाँ से पहुंचा देता है, from the lungs to tissue पहुंचाता है स्टूडेंट। अगला है students blood also transport carbon dioxide. देखिए रेस्पिरेशन हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होता है बॉडी के अंदर, उस कार्बन डाइऑक्साइड को भी टिश्यू से ले, उठा करके आपको लंग्स तक पहुंचा देता है और लंग्स से बॉडी से बाहर निकल जाता है। स्टूडेंट्स अगला जो टॉपिक है वो है heart beat and pulse rate. Students heart beat as long as one stay life, आप जिंदा है तो आपका हार्ट बीट चलता रहेगा। A heart beat consist of contraction and relaxation of heart. Heart beat क्या है? हार्ट बीट है जो आपके मसल जो होते हैं हार्ट के, उसका सिकुड़ना और फैलना। The contraction of the heart is called systole. जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन होता है हार्ट में तो उसको सिस्टोल कहते हैं, और जैसे ही वो रिलैक्स होता है उसको डायस्टोल कहते हैं। और ये स्टूडेंट्स आपका ये जो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन और रिदमिक होता है, एक लय में चलते रहता है हार्ट का। एंड इसमें क्या रहता है, rhythmic contraction of heart and its main artery to fed regular jerk in the pulse. अब देखिए आप पल्स देखते हैं, आप डॉक्टर के यहाँ जाते हैं तो आपको पल्स दिखाई देता है, आ, दिखता है डॉक्टर, आप खुद भी देख सकते हैं पल्स को, तो आपको ऊपर नीचे ऐसे ऐसे हिलते हिलते दिखाई देगा, वो कुछ नहीं है, आर्टरी का जर्क है स्टूडेंट। Pulse rate is the same as the rate of heart beat, जितना आपका पल्स रेट है वही आपका हार्ट बीट रेट है। यानी हार्ट बीट को चेक करने के लिए डॉक्टर आपके रिस्ट पे जो अपने फिंगर रह के देखता है वो हार्ट बीट देखता है स्टूडेंट। जब रेस्ट में आदमी ह्यूमन ह्यूमन बीइंग जब रेस्ट में होता है तो उसका हार्ट बीट जो होता है सिक्सटी टू एट्टी पर मिनट होता है, यानी सिक्सटी एट्टी बार वो पल्स रेट उसका होता है जब रेस्ट में होता है। लेकिन जब एक्सरसाइज में आदमी होता है, जब एक्साइटिंग स्टेट में होता है, तो ये आप, आपका लगभग 200 बीट्स पर मिनट तक हो जाता है। इस तरह से स्टूडेंट्स आपका ये चैप्टर खत्म हुआ। अब इसका क्वेश्चन आंसर कराया जाएगा, तब तक के लिए थैंक यू.